Hello friends, Riya Naman blogs में आपका स्वागत है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने आज बनाई थी आलू की हलवाई स्टाइल सब्जी। टेस्टी बनी थी, बिल्कुल हलवाई स्टाइल बनाई थी, टेस्ट भी वही था। और मैंने इसे पत्थर के दोने में सर्व किया है, जो देखने में भी अच्छी लगती है। तो चलिए देखते हैं मैंने कैसे बनाई थी। तो सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने लिए थे बॉयल आलू, जिसे मैंने बॉयल करके ले लिया है। और ये मैंने साफ मसाले लिए हैं, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला। और ये मैंने लिए हैं हरी मिर्च, दो हरी मिर्च को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। और तड़का लगाने के लिए मैंने लिया था जीरा, चार पाँच काली मिर्च और दो लौंग और तेज़ पत्ता। और ये मैंने टमाटर लिए हैं, दो तीन टमाटर लिए थे मीडियम साइज़ के। टमाटर थोड़े ना इस सब्ज़ी में ज़्यादा ही जाते हैं, इसलिए मैंने ज़्यादा टमाटर का यूज़ किया है। और मैंने गैस पर रख दी है कढ़ाई। कढ़ाई में हम ऐड करेंगे सरसों का तेल। तो सरसों के तेल में सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और इस तरीके की जो सब्ज़ी होती है ना, वो सरसों के तेल में ही अच्छी बनती है। तो इसे हम गर्म होने जाने देंगे। हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया था, तब इसमें मैंने ऐड कर दिया है जीरा, लौंग और काली मिर्च जो मैंने लिया था, साथ ही तेज़ पत्ता। इसका थोड़ा ना खुशबू आने तक पकाएंगे। ये हमने जो जीरा ऐड किया है तो ये अच्छे से खुशबू आ रही थी। तो उसके बाद में इसमें जो मैंने टमाटर लिए थे उसको ऐड कर दूंगी, साथ ही हरी मिर्च भी। और टमाटर को हमें सॉफ्ट करना है, सिर्फ हम इसे सॉफ्ट करेंगे, अच्छे से मैश नहीं करेंगे टमाटर को। आपने देखा होगा जब भी हम सब्जी बाहर से खाते हैं, हलवाई स्टाइल जो होती है उसमें टमाटर दिखते हैं ना, तो अच्छे लगते हैं, इसलिए ज़्यादा मैश नहीं करेंगे, सिर्फ हमें सॉफ्ट करना है टमाटर को। साथ ही मैंने ये जो मसाले लिए थे उसको भी हम इस टमाटर में मिक्स कर देंगे, अच्छे से इन्हें मिला देंगे। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक, क्योंकि नमक से जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं टमाटर, इसलिए। तो बहुत ही अच्छी सब्जी बनेगी, आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करें। तो नमक ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसे हम ढक देंगे जब तक कि मसाला अच्छे से नहीं पक जाता है और टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाता है। हमें याद रखना है टमाटर को सिर्फ सॉफ्ट करना था। और ये मैंने लिए आधा चम्मच हींग। तो हींग को ना हम अलग तरीके से डालेंगे सब्जी में, जिसका खुशबू और टेस्ट अलग ही आता है। इस तरीके से आप डालोगे तो। तो मैंने थोड़ा सा दो तीन चम्मच पानी में इसे मिक्स करके रख दिया है, तो इसे हम बाद में यूज करेंगे हींग को। तो बहुत अच्छी खुशबू आती है इस तरीके से आप डालोगे तो। अब हम मसाला चेक करते हैं। तो ये देखिए हमारे टमाटर ना अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। बस मुझे इतना ही पकाना था, टमाटर को अच्छे से मैश नहीं करना है, सिर्फ सॉफ्ट करना था। अब अच्छे से हमारा मसाला पक गया है। अब जो मैंने आलू लिए थे ना, उनको मैंने थोड़ा सा तोड़ लिया है, एकदम बारीक बारीक नहीं तोड़ा है, थोड़ा सा मोटा इसमें मैंने तोड़ लिया है आलू को, एकदम अच्छे से मैश नहीं करना है इनको। तो थोड़ा सा आलू सब्जी में दिखता है तो अच्छा लगता है। इस तरीके से मैंने इसे अब अच्छे से हमें मिक्स करना है मसाले में, और इसे ना हम थोड़ा एक मिनट के लिए पकाएंगे पानी ऐड करने से पहले आलू को। तो मैंने इसे एक मिनट तक पका लिया था। अब इसमें हम अपनी सब्जी के हिसाब से करेंगे पानी। तो पानी थोड़ा मैंने लिया है, तो मैंने दो गिलास के करीब पानी लिया है क्योंकि हमें इसे अच्छे से पकाना है सब्ज़ी को, इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा पानी यूज़ किया है। तो इसे कम से कम दस या पंद्रह मिनट तक हमें सब्ज़ी को पकाना है। अगर हम कम पानी ऐड करेंगे तो सब्ज़ी को अच्छे से नहीं पका पाएँगे, इसलिए पानी थोड़ा ज़्यादा ही लें। और मैंने जो हींग रखी थी कटोरी में पानी मतलब मिक्स करके तो वो भी मैंने अब ऐड कर दिया है इसमें। पानी ऐड करने के बाद में हींग का पानी जो मैंने बनाया था, और मैंने इसमें ऐड कर दी है कसूरी मेथी। आप कसूरी मेथी ज़रूर ऐड करें, इससे ना बहुत ही अच्छा खुशबू और टेस्ट बहुत अच्छे आते हैं इस सब्ज़ी में। तो थोड़ा अलग तरीके से सब्ज़ी बनती है ये, अच्छे तो तभी मतलब हलवाई वाला टेस्ट आता है इसमें। तो अब इसे ढक देंगे। तो मैंने इसे ढक दिया था पाँच दस मिनट के लिए। तो पाँच दस मिनट बाद ये पकने, पक रही है हमारी सब्ज़ी। तो उसके बाद मैंने इसे दस मिनट और ढक के पकाया है अच्छे से। अब इसके बाद हम इसमें लास्ट में ऐड कर देंगे दो चम्मच मैंने लिया है आमचूर पाउडर। तो आपने देखा होगा जब भी आप सब्ज़ी बाहर से खाते होंगे तो उसमें थोड़ा खट्टापन आता है। आपको नींबू ऐड नहीं करना है, आमचूर पाउडर ऐड करना है, क्योंकि नींबू का टेस्ट रहता तो खट्टा है बट उसका टेस्ट अलग रहता है और आमचूर का टेस्ट अलग रहता है। अब मैं इसे कर लेती हूँ सर्व। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपनी सब्ज़ी को कर लिया है सर्व कचौड़ी के साथ। तो कैसी लगी मेरी रेसिपी आपको प्लीज़ बताएँ। और मैंने ना अपने चैनल पर ये मैंने मूंग दाल की कचौड़ी के साथ सर्व किया है। और मूंग दाल की कचौड़ी कैसे बनाएँ उसकी रेसिपी मैंने पहले से ही अपने चैनल पर है। आप और मैं इसका लिंक ना अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाके देख सकते हो। बहुत ही delicious और टेस्टी और क्रिस्पी बनाई थी मैंने कचौड़ी। तो थैंक यू सो मच.